मंदिरों में भक्तों की कतार लगना शुरू को गई है महादेव घाच के कटकेश्पर महादेव मंदिर में बड़ी संख्या में जुटे है श्रडाल वो बोल बम किनारों से गूंद रहा है मंदिर परिस्टार तो भक्तों का सेलाब उमर्ड पड़ा है और आपको बता दें कि क्योंकि आज शुब मंदिरों में भक्तों की कतारे देखने को मिल रही है सावन का सूंबार है जिसमें भक्तों का सेलाब उमर पड़ा है और जैसा कि माननेता है कि आज की दिन व्रत रखने से पूजा अच्छे से करने से भगवान शिव प्रसन होते हैं इसलिए शिव भक्तों का सताता मंदिरों में देखने को मिल रहा है तो सुबह की यह तस्वीरें जहां मंदिर में भक्तों की भीर देखी जा रही थी तो रायफुर की ये तस्मिरे हैं रायफुर की एक मंदे की तस्मिर है जहां सुबह भक्तों का सेलाब किस तरीके से उमड़ पड़ा था और क्योंकि आज सावन का सुमबार पड़ रहा है लहाजा भक्तों का सेलाब मंदे किस तरीके से देखा जा रहा था अपना ही एक अलग महत्व आज के दिन का माना जाता है लेहाज़ा शिव भाग आज के दिन शिव जी को प्रसंद करने के लिए यानि भागवान शिव को प्रसंद करने के लिए कोई और कसंद नहीं ठोड़ते हैं लेहाज़ा आज के दिन प्रत रखा जाता है और पूजा ही जाती है कि सावन का पहला सुम्बार और आज के दिन की महदविता को देखते हुए भक्तों का सैलाब तिस तरीखे से उमर पड़ा है मंदिरों में बोल बंके नारू से कुंज रहा है मंदर परिसर छिव मंदिरों में भक्तों की कतार लगना शुरू हो गई है और व्यादर जरनकारी के साथ स्वारा समुटा प्रमूद शर्मा कुनाएं प्रमूद जैसा कि आज पहला सुम्बार पढ़ रहा है सावन का भक्तों का सैलाब किस तरीके से मंदिरों में देखा जा रहा है। तरीके से मंदिरों में देखा जा रहा है। जो सावन का ये सुंबार पहला जो सुंबार होता है उस पे एक अलग ही महत बताया गया है। शिव की अराधना में विलीन हो जाते हैं भक्त क्योंकि कहा जाता है कि आज के दिन पूजा अजना करने से या व्रत रखने से। शिव की भक्त अराधना पूरे मन और लगाव से अगर करते हैं तो शिव जी प्रसन होते हैं। वे करना करते हैं।